दोस्तों, अगर आप वीडियो मिक्सिंग सीख कर नाम और पैसा कमाना चाहते हैं तो फिर ये चैनल आपके लिए ही है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे YouTube channel play edit solution में। इस चैनल पे मिलता है आपको सोल्यूशन के साथ साथ विश्वास भी। तो आशा करता हूँ कि आप सभी लोग अच्छे होंगे और मैं भी ठीक हूँ। दोस्तों, आपको वीडियो मिक्सिंग से संबंधित कोई भी प्रॉब्लम हो, वो प्रॉब्लम हार्डवेयर से संबंधित हो या फिर सॉफ्टवेयर से संबंधित, आप मुझे व्हाट्सअप या कॉल करिए और सोल्यूशन लीजिए बिल्कुल फ्री।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर हमारे YouTube channel play edit solution में। और जाहिर सी बात है आप लोग समझ गए होंगे सर जी फिर pc build करेंगे। भैया जी एक पीसी एक भाई साहब को भेजनी है जिनका कि नाम है नगीना जी, और पीसी किनको जा रहा है, ये पार्सल जाएगी, मैं क्लियर कर दूं, लेने के लिए कोई नहीं आ रहा है, ये पार्सल मुझे भेजना है। और किनका पीसी है कंप्लीट जानकारी मैं आपको पहले दे दूं। इनका नाम है दोस्तों नगीना भाई जी, और नगीना स्टूडियो यहाँ पे मैंने नोट किया हुआ है। ये हैं राजस्थान श्री गंगानगर से। मोबाइल नंबर मैं आपको बता दूं double nine eight three five one four five zero one. Core i seven P C बना करके देनी है और इनके पचास हज़ार रुपये मेरे पास एडवांस हैं। जैसा कि बगल में आप देख पा रहे होंगे एक फ़ोटो आपको दिख रही होगी जो कि नगीना जी की फ़ोटो है, जिन्होंने मुझे एडवांस दिया है, जिनका काम मैं कर रहा हूं। और फोटो के नीचे एक मोबाइल नंबर शो हो रहा होगा, आप चाहें तो भाई साहब से बात कर सकते हैं। इनकी ही पीसी मुझे बना करके श्री गंगानगर राजस्थान भेजना है। बाद बाकी आप एक बगल में और यहाँ पे एक स्क्रीनशॉट देख रहे होंगे, ये कंप्लीट एड्रेस है इन भाई साहब की जिनको कि मुझे पीसी बना करके भेजना है, जो कि अभी आप डिस्प्ले पे देख रहे होंगे। ये कंप्लीट एड्रेस है इनकी। और अब यहाँ पे आप जो देख रहे हैं ये मेरे पास एडवांस आए हैं पचास हज़ार रुपये, और इनका काम मैं स्टार्ट कर दिया हूँ, यानी कि बिल्ड करके कंप्लीट मैं इनको वीडियो कॉल करके दिखा दूंगा, और दिखाने के बाद बाकी का पेमेंट ले करके पार्सल पैक करके और मैं इनको भेज दूंगा। pc build करने से पहले दोस्तों मैं आप लोगों से बताना चाहूंगा कि आप लोग बहुत ज़्यादा मेरे ऊपर, मेरे चैनल के ऊपर और मेरी बात के ऊपर विश्वास करते हैं। इस बात के लिए मैं बहुत बहुत आप लोगों को धन्यवाद और बहुत आभार व्यक्त करता हूं, क्योंकि मैंने कई सारे pc build करके भेजे हैं अलग-अलग जगहों पे, भारत के कोने-कोने में कई सारे वीडियो मैंने डाले भी हैं और तकरीबन 50-60 वीडियो बैक पड़े हुए हैं। समय नहीं मिल पाता है, काम की व्यस्तता की वजह से मैं नहीं डाल पाता हूं, इसके लिए मैं क्षमा प्रार्थी हूं, क्योंकि काम पहले ज़रूरी है। जिन्होंने मुझे एडवांस पेमेंट डाले हैं या जिनके कॉल आ रहे हैं या जिनके मैसेजेस पड़े हुए हैं व्हाट्सएप पे, उनको रिप्लाई देना पहले ज़रूरी है। और मैं आपको बता दूं दोस्तों कि सुबह से शाम हो जाते हैं लोगों के कॉल उठाते उठाते और लोगों को रिप्लाई देते देते। जो मैं बता रहा हूँ, मेरे पास बहुत सारे लोग आए हैं स्टूडियो पे और यहाँ पे बैठ करके देखे हैं कि किस तरीके से यहाँ से काम किया जाता है। फिलहाल मशीन की जानकारी मैं आप लोगों को दे दूं कि जो मशीन आज मैं बना रहा हूं वो बहुत ही पावरफुल मशीन है और मैं पावरफुल मशीन ही बनाता हूं। ऐसा कोई मशीन मैं बना करके किसी को नहीं देना चाहता जो मशीन टाइमलाइन पे प्ले करने में जाम हो जाए, फंस जाए या हैंग हो जाए। दूसरी बात कि मैं कभी भी ऐसा कोई मशीन बना करके नहीं देता जिसमें रेंडर में बहुत ज़्यादा टाइम लगे या फिर लो क्वालिटी का हो। मेरे मशीन थोड़े से महंगे होते हैं। अगर आप मार्केट में कहीं पता करेंगे कि सर मुझे एक आई फाइव मशीन बनवानी है तो बहुत सारे लोग आपको मिल जाएंगे जो कहेंगे सर जी मैं पैंतालीस हज़ार में बना दूंगा, कोई कहेगा सर जी मैं पचास हज़ार में बना दूंगा, कुछ लोग मिल जाएंगे जो कहेंगे सर मैं चालीस हज़ार में बना दूंगा। लेकिन भैया जी मैं बनाता हूँ साठ हज़ार रुपये का मशीन, और साठ हज़ार की जो मशीन बनाता हूँ powerful motherboard, powerful processor, powerful high speed RAM और powerful high speed M dot two N V M E S S D, supply वगैरह सारे ब्रांडेड, कैबिनेट वगैरह ब्रांडेड। और जितने भी वीडियो अभी तक आपने आई फाइव या आई सेवन के देखे हैं, कोई भी एक वीडियो आप ऐसा नहीं पाएंगे जिसमें क्वालिटी के साथ मैंने कंप्रोमाइज किया हो। मैं करता ही नहीं, सामने वाले को मना कर दूंगा, काम छोड़ दूंगा, मुझे मंजूर है, पर मैं कभी क्वालिटी से समझौता नहीं करता। और यही वजह है कि आप लोग मेरे पर विश्वास करते हैं या मुझे ऑनलाइन पीसी का या ऑफलाइन पीसी का ऑर्डर देते हैं। फिलहाल बढ़ेंगे आगे और बाकी की जानकारी हम आपको देंगे लास्ट में। सबसे पहले हम pc build करते हैं और बताते हैं कि आज लगने वाला क्या है। कंपोनेंट एक बार मैं आपको क्लियर कर दूं। प्रोसेसर मैं लगा रहा हूं दोस्तों यहाँ पे बारह सात सौ के core i seven twelfth generation, और ये प्रोसेसर है दोस्तों आज के तारीख का कोर आई सेवन का सबसे एडिटिंग में तगड़ा वाला प्रोसेसर। जेड सीरीज की मैं आज मदरबोर्ड लगा रहा हूं जेड छह सौ नब्बे गीगाबाइट में, और रैम लगा रहा हूं दोस्तों बत्तीस जीबी, आठ आठ जीबी की चार स्टिक, दो सौ पचास जीबी की सी ड्राइव के लिए एसएसडी लगा रहा हूं, छह सौ पचास वाट की 80 plus bronze certified power supply लगा रहा हूं, ठीक है ना। ये मशीन कंप्लीट बिल्ड होने के बाद इस मशीन की वजन तकरीबन साढ़े तेरह से चौदह किलो के आसपास वजन आएगी, क्योंकि मैं हमेशा लगाता हूं तो मुझे पता है। वेट मैं इसलिए आपको बता रहा हूं ताकि आप लोगों को ये पता लग जाए कि मटेरियल क्या लगाई जाती है, क्योंकि मटेरियल अगर दमदार होगा तो जाहिर सी बात है कि पीसी की वजन थोड़ी सी अधिक रहेगी। और ये जाएगी पार्सल से, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। फिलहाल pc build करते हैं। दोस्तों ये है वो आज का मदरबोर्ड जो हम नगीना जी को भेजने वाले हैं, और ये मदरबोर्ड तकरीबन ढाई तीन किलो के आसपास की है। फिलहाल इसको हम बाहर निकालेंगे। बाहर निकालने के लिए यहाँ पे एक टेप लगा हुआ है, आपके सामने ब्रेक कर लिया मैंने। गजब की मदरबोर्ड है दोस्तों, आप देख पा रहे होंगे बहुत तगड़ी इसमें वीआरएम वगैरह लगी है, उन्नीस फेज की इसकी वीआरएम है, और पूरा ये मेटल से कवर किया गया है ताकि हीट ना हो। और आपको तो पता ही है दोस्तों, मैं हीटिंग के ऊपर विशेष ध्यान देकर के काम करता हूं, क्योंकि मशीन की परफॉर्मेंस खत्म होती है हीटिंग की वजह से। अगर अपन हीटिंग के ऊपर विजय प्राप्त कर लिया, यानी कि हीटिंग को अगर हमने समझ लिया, तो कभी भी मशीन की परफॉर्मेंस, चाहे वो ठंडी हो, जाड़ा हो, गर्मी हो, बरसात हो, गिरेगी नहीं। तो ये वो मदरबोर्ड है जो आज हम इस मशीन में बिल्ड करने वाले हैं, लगाने वाले हैं। और यहाँ पे चार रैम हम लगा सकते हैं, चार का ऑप्शन है और चार आज लगाएंगे भी। M dot two N V M E S S D की बात कर लें दोस्तों यहाँ पे, तो तीन M dot two N V M E S S D इसके अंदर लग जाएगी और एक M dot two N V M E S S D हमारी यहाँ पे लग जाएगी, ठीक है ना। तो तीन एक चार M dot two N V M E S S D लगा सकते हैं। और साटा एस एस डी या साटा हार्ड ड्राइव की बात कर लें, जैसे कि two T B four T B लगाते हैं ना, तो वो हम यहाँ पे छः लगा सकते हैं। ये फुल साइज की मदरबोर्ड है, आप देख पा रहे होंगे। कंप्यूटर में ये जाएगा तो पूरा भर जाएगा। तो यहाँ पे आप छः देख पा रहे होंगे ऑप्शन है, यहाँ पे लगा सकते हैं। ग्राफिक कार्ड अगर आप भविष्य में लगाना चाहते हैं, अगर किसी वजह से, किसी कारण से आपको लगाना है कोई और काम से, तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे तीन यहाँ पे ग्राफिक कार्ड के स्लॉट यहाँ पे हैं, आप इसमें लगा सकते हैं। और ऑडियो के लिए यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे बहुत ही शानदार व्यवस्था है। ऑडियो एम्पलीफायर के लिए बड़ी शानदार और क्लीन आवाज़ मिलेगी इस मदरबोर्ड पे। और यहाँ पे USB 3.2 का सपोर्ट मिलता है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। और लेटेस्ट वाला जो अभी सॉकेट आया है 3.2 का, वो भी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। बाद बाकी बात कर लेंगे दोस्तों बैक पैनल की, तो यहाँ पे आप USB के लिए देख पा रहे होंगे कई सारे ऑप्शन है। दूसरी बात की टाइप सी का भी आपको सपोर्ट यहाँ पे देखने को मिल जाएगा और HDMI का भी आपको सपोर्ट मिल जाएगा और DP पोर्ट का भी सपोर्ट मिल जाएगा। तो ये सारी फैसिलिटी है। इंटरनेट की बात कर ले, इंटरनेट केबल से चलाने के लिए या डेटा शेयर करने के लिए एक कंप्यूटर से दूसरी कंप्यूटर में, तो यहाँ पे 2.5G का सपोर्ट आपको RJ45 में देखने को मिल जाएगा। तो ये सारी फैसिलिटी है। बाद बाकी बहुत सारी फैसिलिटी है, लेकिन अब क्योंकि मैं वीडियो छोटा बनाता हूँ, मैं चाहता हूँ कि वीडियो बहुत कम समय में ख़त्म हो, तो अब उतना लंबा वीडियो नहीं बनाना रहता है कि नहीं हार्ड ड्राइव लगा रहे हैं तो उसका भी वीडियो में आपको हम दिखाएं, केबल लगा रहे हैं उसका भी दिखाएं, और लंबा हो जाता है वीडियो और आप लोग देखना पसंद नहीं करते हैं। और एक एक घंटे का वीडियो तो थोड़ा सा अपने को भी एडिट करने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है दोस्तों, और देखने वाले आदमी का भी टाइम ज़्यादा ख़राब होता है। फिलहाल सीधा अब हम लगाएंगे इस पर प्रोसेसर, क्योंकि फैसिलिटी बहुत सारी है इसमें। हीटिंग के मामले में तो ये मदरबोर्ड एक नंबर का है, ठीक है। और मैं, आप लोग जानते हैं दोस्तों कि जब भी मैं कोई सामान किसी को देता हूँ, नया रिसर्च करके निकाल करके मार्केट में आ, कौन सा मदरबोर्ड इस समय बेस्ट है कोर आई सेवन के लिए, कौन सा बेस्ट है कोर आई फाइव के लिए, मैं काफ़ी रिसर्च के बाद कोई मदरबोर्ड किसी को सजेस्ट करता हूँ। और जिस मदरबोर्ड में मुझे परफॉर्मेंस नहीं समझ में आती है, मैं कभी भी किसी को बना करके नहीं देता, क्योंकि मेरे पास लोग बनवाते ही हैं पीसी क्वालिटी के लिए और स्पीड के लिए। स्पीड से समझौता नहीं और कभी भी क्वालिटी से समझौता मेरे पास नहीं किया जाता। फिलहाल आगे बढ़ेंगे और लगाएंगे इसमें प्रोसेसर। प्रोसेसर लगा रहे दोस्तों हम ट्वेल्व जनरेशन बारह सात सौ के, आज के तारीख का कोर आई सेवन सबसे तगड़ा वाला प्रोसेसर। दोस्तों प्रोसेसर आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे कोर आई सेवन बारह सात सौ के प्रोसेसर है, ट्वेल्व जनरेशन, और ये सील पैक है। आपके सामने हम सील ब्रेक करेंगे और कोशिश ये करेंगे कि जितनी छोटी वीडियो हो सके उतनी छोटी वीडियो बनाएं। दोस्तों प्रोसेसर आप सामने देख पा रहे होंगे, बड़े ही तसल्ली से हम इसको बाहर निकालेंगे और आपके सामने हम लॉक को ओपन करेंगे और अपना प्रोसेसर हम इसके अंदर फिट कर लेंगे। चलिए लगा लेते हैं बड़े ही तसल्ली और इत्मीनान के साथ। ये हमने रख लिया प्रोसेसर।
बढ़ेंगे आगे दोस्तों और लगाएंगे इसमें अपना रैम। और रैम लगाने वाले हैं दोस्तों आज बत्तीस जी बी, आठ आठ जी बी की चार स्टिक, बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज की रैम है और कंप्लीट मैनुअल बायो सेटिंग करके इस मशीन की स्पीड निकाल करके यहाँ से हम इनको नगीना जी को भेजेंगे, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं और रैम इसमें इंस्टॉल करके आपको दिखाते हैं। ये है दोस्तों हमारा रैम आज का, और ये चार स्टिक आप देख पा रहे होंगे, आठ आठ जीबी की चार स्टिक है बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज में। इसको हम लगा लेते हैं अपने सॉकेट के अंदर। दोस्तों हमने प्रोसेसर और रैम लगा लिया, अब लगाएंगे यहाँ पे अपना हाई स्पीड दो सौ पचास जीबी की M dot two N V M E S S D. S S D लगाने के लिए हमें ये कैप उतारना पड़ेगा, तो ये कैप ओपन कर लेते हैं, एस एस डी लगा लेते हैं। ये है दोस्तों आज का हमारा S S D M dot two N V M E S S D दो सौ पचास जी बी। इसको हम बड़े ही तसल्ली से यहाँ पे लगा लेंगे और लगाने के बाद यहाँ पे पेच लगा लेंगे। ओके, और ये है हमारा इसका एक तरीके का हीट सिंक कह सकते हैं, और ये पूरा मेटल का बना हुआ है, तो इसको भी हम इसके ऊपर लगा देंगे ताकि इसकी जो हीट है वो इधर ट्रांसफ़र हो जाएगी, तो ये हमेशा नॉर्मल रहेगा, इसकी हीटिंग हमेशा मेंटेन रहेगी। एसएसडी, प्रोसेसर और रैम हमने तीनों लगा लिया। अब लगाएंगे इस पे अपना स्टॉक कूलर, और स्टॉक कूलर हम देने वाले हैं दोस्तों बड़ा वाला 120 एम का फुल आरपीएम पे चलने वाली और फुल आरजीबी, तो वो लगाते हैं। लगाने वगैरह का वीडियो हम यहाँ पे स्किप कर देंगे क्योंकि बहुत लंबा वीडियो हो जाता है, डायरेक्ट लगा करके हम आपको दिखाते हैं। दोस्तों यहाँ पे हमने स्टॉक कूलर लगा लिया हुआ है और आप देख पा रहे हो पूरी पीसी की जो हमने यहाँ पे मदरबोर्ड तैयार किया हुआ है कितनी गजब की है। और कोर I nine लोग मशीन बनवाते हैं, उसमें इस तरीके का आपको मदरबोर्ड या प्रोसेसर या इस तरीके की फिटिंग नहीं मिलती है, पर मैं कोर आई सेवन में देता हूँ। क्यों? क्योंकि परफॉर्मेंस मिले, ठीक है, और मिलती भी है, पता ही है आप लोगों को। ये पूरी कंप्लीट हो चुकी है, बिल्कुल टकाटक कंडीशन में है और बहुत गजब की लग रही होगी। उम्मीद करता हूँ कि काफ़ी आपको पसंद आ रहा होगा कि नहीं सर जी बढ़िया pc build करते हैं। चलिए फिलहाल इसको रखते हैं साइड में और कैबिनेट लेके आते हैं सामने। कैबिनेट में इसको लगाएंगे और कैबिनेट कौन सा लगा रहे हैं वो भी आपको हम जानकारी देंगे। बड़ी शानदार कैबिनेट हम आज लगाने वाले हैं यहाँ पे। दोस्तों कैबिनेट आप देख पा रहे होंगे, बड़ा शानदार कैबिनेट देने वाले हैं और मशीन की स्पीड के साथ साथ मैं उसकी खूबसूरती पे भी विशेष ध्यान देता हूँ। तो ये कैबिनेट है जो आज हम देने वाले हैं और ये साइड में ग्लास लगा हुआ है। ग्लास मतलब ग्लास, प्लास्टिक नहीं है। आगे से तीन फैन आप देख पा रहे होंगे, फुल आरजीबी है, पीछे भी एक फैन लगा हुआ है, फुल आरजीबी है और डिज़ाइन वगैरह काफ़ी सुंदर है, बिल्कुल प्रोफेशनल है, ठीक है। तो ये कैबिनेट हम आज लगाने वाले हैं यहाँ पे। फिलहाल ग्लास उतार लेते हैं और ये जो हमारा मदरबोर्ड वगैरह जो तैयार है इस पर फिट कर लेते हैं। फिट करने के बाद हम आपको दिखाते हैं। दोस्तों मदरबोर्ड हमने लगा लिया है और देख पा रहे होंगे अभी से ही बड़ा शानदार लग रहा है। और अब लगाएंगे सप्लाई। सप्लाई लगा रहे हैं हम 650 वाट की 80 plus bronze certified supply. Supply की वजन तकरीबन 3 किलो के आसपास होगी और ये सप्लाई इतनी तगड़ी है कि अगर आप इसके साथ 4 हार्ड ड्राइव और जोड़ दें तो सप्लाई का मतलब बाल भी बाका होना नहीं है, क्योंकि मैं हमेशा एडवांस सोच करके हमेशा फ्यूचर को ध्यान में रख करके मशीन बिल्ड करता हूँ कि आने वाले समय में, क्योंकि जाहिर सी बात है कि हार्ड ड्राइव बढ़ेंगे, हार्ड ड्राइव वो लगाएगा सामने वाला, तो उस समय सप्लाई चेंज ना करना पड़े, अपडेट अपग्रेड ना करना पड़े, तो ये हम पहले ही लेकर के चलते हैं कि दो तीन हार्ड ड्राइव अगर जोड़ा जाए तो कोई फ़र्क मशीन पे ना पड़े। फिलहाल चलिए आगे बढ़ते हैं और अपने जो हमारा आज का सप्लाई है वो हम आपके सामने ओपन करके एक बार दिखाते हैं। दोस्तों ये आप देख पा रहे होंगे 650 वाट की सप्लाई है, 80 प्लस ब्रोंज सर्टिफाइड और वायर वगैरह की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, बहुत ही मजबूत है। 120 एम की फ़ैन नीचे लगी हुई है वेंटिलेशन के लिए, काफ़ी शानदार कैबिनेट वगैरह भी है, इसका बॉडी वगैरह काफ़ी मजबूत है और काफ़ी वजनदार है, ठीक है ना। तो बिल्ड क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है, ये हम लगाने वाले हैं। और ये आता है गीगाबाइट की तरफ से, काफ़ी मजबूत, काफ़ी पावरफुल है। चलिए इसको फिट कर लेते हैं। फिट करने के बाद पूरी कंप्लीट वायरिंग कर लेते हैं और वायरिंग करके एक बार फिर हम आपके सामने आते हैं। सप्लाई हमने लगा लिया और सप्लाई लगाने के साथ साथ आप देख पा रहे होंगे सारी वायरिंग भी हमने कर दी हुई है। और वायरिंग वगैरह करता हुआ अब मैं वीडियो में नहीं दिखाऊंगा क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो जाती है, आप लोग बोर हो जाते हैं। अब सीधा किसका बन रहा है, क्या बन रहा है, परफॉर्मेंस क्या है और आकर के लेके जा रहे हैं या भेजना है, और पार्सल का पैकिंग वगैरह और ये सब बस, ठीक है ना। क्योंकि बहुत ज़्यादा लंबा हो जाने के बाद वीडियो आप लोग बोर हो जाते हैं। दूसरी बात कि अपने पास भी इतना टाइम रहता है वीडियो एडिट करने का। फिलहाल ये हो चुका है कंप्लीट। अब इस काउंटर से हम लेकर के चलेंगे अपने मेन काउंटर पे। वहाँ पे ले चलने के बाद इसकी पूरी कंप्लीट मैनुअल बायो सेटिंग करके इसकी प्रोफाइल बना करके सेव करेंगे। सेव करने के बाद विंडोज़ डालेंगे। विंडोज़ डाल करके बाकी के इंस्टॉलेशन वगैरह करके और टेम्परेचर वगैरह मिला करके सब कुछ जब मुझे लगा कि हाँ बिल्कुल ओके है, रेंडर वगैरह करके चेक करके हर तरीके से जब मैं ये सुनिश्चित कर लूँगा कि अब ये पीसी बिल्कुल ओके कंडीशन में है, फिर लगातार लगभग 10 घंटे का रेंडर लगा करके छोड़ दिया जाता है और पूरी पीसी को 3 से 4 घंटे लगातार रेंडर करके 5 घंटे चेक करने के बाद उसके बाद यहाँ से पैक करके पार्सल निकाल देते हैं। तो अब इसको लेकर चलते हैं मेन काउंटर पे, बायोस वगैरह का काम करके ओके कर लेते हैं। उसके बाद वापस हम एक बार आपको फिर कैमरे पे लेंगे, पूरी परफॉर्मेंस बताएंगे और उसके बाद जिनका ये पीसी है उनको सीधा वीडियो कॉल लगाएंगे। वीडियो कॉल लगाने के बाद पीसी की पूरी कंप्लीट उनको जानकारी देंगे, पीसी की परफॉर्मेंस बताएंगे और इसकी आरजीबी वगैरह सारा टेस्ट करवाएंगे और ये सारा ऑन कैमरा होगा ताकि आप लोग भी देख सकें कि किसका पीसी बन रहा है, क्या बात चल रही है, कितना उन्होंने एडवांस दिया था, दिया था नहीं दिया था, झूठ बताया जा रहा है, सही बताया जा रहा है। तो ये सारा ऑन कैमरा ही किया जाता है ताकि आप लोगों की विश्वास play edit solution पे बनी रहे। चलिए आगे बढ़ते हैं और इसकी इंस्टॉलेशन और बायोस की सेटिंग करके फिर आपसे हम एक बार फिर मिलते हैं। दोस्तों कंप्लीट हो चुकी है नगीना जी की पीसी और ये पीसी जानी है पार्सल से। नगीना कुमार जी श्री गंगानगर राजस्थान, श्री गंगानगर के रहने वाले हैं, राजस्थान से हैं ये और इनकी ये पीसी है पार्सल से जाएगी। इसलिए बता रहा हूँ कि आपको ये क्लियर हो जाए कि आकर के कोई लेके जाने वाला नहीं है। इनके पचास हज़ार रुपये मेरे पास एडवांस हैं, बाकी के पेमेंट अभी हम इनसे फ़ोन करके ले लेंगे। अभी उनको मैंने दिखाया भी नहीं है, मैं पीसी आपको दिखा रहा हूँ, आप सभी लोगों को। तो ये पीसी की बिल्ड क्वालिटी है, एक बार देख लीजिए। ये पीसी स्टार्ट है और फुल आरजीबी है, पीछे भी सामने भी तीन फैन लगे हुए हैं। और आप देख पा रहे होंगे एक भी वायर आपको लटकता या झूलता हुआ नहीं दिखाई देगा। मशीन हमेशा मेरा चमाचम रहता है। 19 फेज की फुल डिजिटल वीआरएम, बत्तीस जीबी रैम, आठ आठ जीबी की चार स्टिक, एक M dot two N V M E S S D, two T B की हार्ड ड्राइव यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, ठीक है ना। और सारा कुछ कर करा करके मशीन बिल्कुल टकाटक कंडीशन में है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। मैनुअल बायो सेटिंग वगैरह करके बिल्कुल ओके है मशीन, ठीक है। अब जिनका मशीन है उनको करेंगे वीडियो कॉल, और वीडियो कॉल करके उनको इस मशीन के बारे में एक बार जानकारी दे देते हैं। और देने के बाद आप भी जान जाएंगे ना कि किनका मशीन बन रहा है, उनका शकल वगैरह दिख जाएगा। उसके बाद इसको करेंगे पैक, और पैक करके कंप्लीट एड्रेस उनका लगा करके इसको निकालेंगे पार्सल से, और किस कोरियर से जा रहा है ये भी हम उनकी अवेलेबिलिटी देख लेंगे कि पिन कोड नंबर क्या है, वहाँ पे कौन सा कुरियर का सर्विस है, सुविधा है, उसी कोरियर से लगाएंगे। और कोरियर वाले ने अगर परमिशन दी तो वहाँ की एक वीडियो छोटा सा बना करके डाल देंगे कि भैया ये डीटीडीसी से जा रहा है या ट्रैकॉन से जा रहा है। अगर नहीं परमिशन दिया तो पर्ची हम आपको लास्ट में ज़रूर दिखाएंगे कि ये पर्ची है और ये इनकी ट्रैकिंग आईडी है। वो आप भी चाहें तो गूगल पे जा करके और वहाँ पे उनकी ट्रैकिंग आईडी डाल करके खुद भी ये चेक कर सकते हैं कि इस पीसी को कहाँ से लगाया गया है, लगाया गया है या नहीं लगाया गया है, किनको जा रहा है, पहुंच गया है या रास्ते में है। अगर ये वीडियो आप तत्काल देख रहे हैं तो आपको रास्ते में मिलेगा, अगर आप थोड़ा सा लेट देख रहे हैं या कुछ महीने बाद देख रहे हैं तो ये तब तक पीसी पहुंच चुकी रहेगी। लेकिन ट्रैकिंग आईडी हमेशा शो करती है कि कब लगाया गया था और पहुंच गया है या नहीं पहुंच गया है, क्योंकि मेरा काम शीशे की तरह साफ रहता है ताकि हमारे और आपके बीच में जो ईमानदारी और जो विश्वास है वो बनी रहे। फिलहाल आगे बढ़ते हैं और जिनका ये मशीन है उनको वीडियो कॉल लगाते हैं। दोस्तों इनको लगा लेते हैं हम कॉल, ठीक है ना, नगीना कुमार जी को। और कॉल लगाने के बाद हम इस पर वीडियो कॉल कर लेंगे क्योंकि डायरेक्ट वीडियो कॉल का ऑप्शन नहीं है। भैया जी,
हेलो।
सर जी मैं आपको वीडियो कॉल कर रहा हूं और इसको रिसीव करिए,
हाँ जी, हाँ
रिसीव करिए।
जी।
नमस्कार, क्या हाल चाल?
ठीक है सर, बहुत बढ़िया।
अच्छा अच्छा, आज आपकी पार्सल निकलने वाली थी तो मैंने कहा भाई आपको वीडियो कॉल करके दिखा दें और सारा कुछ क्लियर करा दें।
हाँ जी। ठीक है सर।
मशीन आपकी बन चुकी है, मैनुअल बायो सेटिंग वगैरह करके सारा कुछ एकदम ओके टनाटन है।
अच्छा जी।
मशीन मैं आपको पहले दिखा दूं, ये मैंने बैक कैमरा चालू कर दिया और ये है भैया जी आपकी मशीन।
ठीक है सर।
आगे से तीन फैन आप देख रहे होंगे, फुल आरजीबी है, ठीक है।
ठीक है सर।
बड़े वाली स्टॉक कूलर लगी है 120 एमएम की, जो सबकी लगती है।
हाँ जी।
बत्तीस जीबी रैम है भैया जी, आठ आठ जीबी की चार स्टिक अंदर आपको दिखाई दे रही होगी।
जी सर।
और 19 फेज का इसका डिजिटल वीआरएम है, आप ध्यान देंगे तो आपको दिखाई देगा, पूरा बड़ा वाला है। जो पहले मदरबोर्ड लग रहे थे उससे ज्यादा स्पीड आपको इस मदरबोर्ड पे आपको मिलेगी।
हाँ जी, दिख रहा है।
पूरी फुल साइज की मदरबोर्ड है, पूरा नीचे तक टच हो रखा है बॉडी से, थोड़ा भी जगह नहीं है।
अच्छा सर।
चार M dot two N V M E S S D लगा सकते हैं। ये वीडियो यूट्यूब पे भी पड़ेगी, आप देख सकते हैं। और पीछे भी एक 120 एम एम की फैन लगी हुई है आरजीबी,
हाँ जी।
और स्टॉक कूलर पे भी है और फ्रंट में भी है। पूरा फुल ट्रांसपेरेंट है। थोड़ा सा मैं दूर हट जा रहा हूं, आपको दिखाई दे रहा होगा भैया जी,
हाँ जी, दिख रहा है सर।
बिल्कुल झकाझक है। कैबिनेट वगैरह बहुत सुंदर है और बहुत फिनिशिंग है, बहुत शानदार काम किया गया है। वायरिंग वगैरह बिल्कुल साफ सुथरा है, कोई फालतू वायर आपको नहीं दिखाई दे रहे होंगे भैया जी, ठीक है।
ठीक है सर।
चलिए ठीक है, अब हम फ्रंट कैमरा चालू कर लेते हैं भैया जी। थोड़ा सा दिखाई दे रहा हूं सर आपको?
बिल्कुल बिल्कुल बहुत बढ़िया।
देखिए कुछ भाई यहाँ पे और भी आए हुए हैं, इनका पीसी बना ये लेकर के बैठे हुए हैं लोग, ये भैया जी लोग हैं,
अच्छा अच्छा।
ठीक है जी। अब दो तीन चीजों के आ, थोड़ी सी जानकारी मैं लेना चाहूंगा। पीसी तो अभी आपके एक डेढ़ घंटे में पैक होकर के यहाँ से निकल जाएगी, मैं आपको उसका पूरा फोटो वगैरह भेज दूंगा, एड्रेस वगैरह दिखा करके।
हाँ जी सर।
अब जानकारी ये दीजिए भैया जी कि आपका नाम क्या है और कहाँ से हैं आप?
मैं अपने डिस्ट्रिक्ट पड़ती है श्री गंगानगर और राजस्थान से अपने पास सूरतगढ़ तहसील पड़ जाती है नज़दीक में।
जी। अच्छा अच्छा, वहां से हैं आप।
हाँ जी। मैं वैसे गांव से हूँ, मेरा गांव में स्टूडियो है।
अच्छा ठीक है, तो पार्सल वहां से वहां पे कौन सा जाएगा? डीटीडीसी चली जाती है आपकी?
हाँ, डीटीसी चली जाएगी सर।
चलिए अभी पता कर लेंगे, अगर कोई दिक्कत होगी तो फिर मैं आपको फोन कर लूंगा। अब ये जानकारी दीजिए भैया जी कि आपके एडवांस पेमेंट मेरे पास कितने जमा हैं?
मेरी एडवांस पेमेंट पचास हजार रुपया है।
हाँ, क्योंकि वीडियो रिकॉर्ड हो रही है, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, तो इसलिए जो यूट्यूबर्स हैं, जैसे आपको मेरे ऊपर विश्वास हुआ किसी का देख करके, तो मेरा काम बिल्कुल साफ सुथरा रहता है कि कितना पेमेंट आया है, कितना स्क्रीन, उसका स्क्रीनशॉट भी लगाते हैं।
क्या है सर, काम देख के आपका काम तो हमने ऑर्डर करवाया था सर।
बिल्कुल बिल्कुल, मशीन इतनी शानदार बन के जा रही है कि मशीन आप निकालेंगे तो आप सोचेंगे पहले कि मैं चलाऊं कि देखूं, इतनी खूबसूरत मशीन है।
बस यही बात है सर, इसीलिए हमने यहाँ से भी पीसी असेंबल करवा सकते थे, लेकिन हमें आपकी चीज दो साल हो गया मुझे देखते, मैं सोच रहा था कि कब आपसे असेंबल करवाऊं करवाऊं।
बिल्कुल।
अभी थोड़ा सा एडजस्टमेंट बैठा है तो
बिल्कुल बिल्कुल, काम आपकी बिल्कुल टकाटक है। और बस यही दिखाने के लिए आपका ये रुका हुआ था, मैंने कहा कि मैं आपको दिखा दूं और कंप्लीट है। अभी मैं 15 से 20 मिनट बाद इसकी पैकिंग करके मैं वापस आता हूं और आपको एड्रेस वगैरह दिखा करके पार्सल यहां से निकाल देता हूं, ठीक है ना।
ठीक है सर।
अभी मैं आपको कॉल करूंगा आधे घंटे के अंदर।
Okay sir.
Thank.
दोस्तों जैसा कि आपने देखा, आपके सामने ही मैंने डायरेक्ट कॉल लगा करके नगीना जी को पूरी कंप्लीट उनके पीसी के विषय में जानकारी दे दी और उनके द्वारा जो जानकारी प्राप्त हुई वो मैंने आप लोगों को बताया कि कितना उन्होंने एडवांस डाला था और वो कहाँ के रहने वाले हैं। फिलहाल अब बढ़ेंगे आगे और आपके सामने ही ये पूरी पीसी कंप्लीट पैकिंग करेंगे और पैकिंग करके बाकी की जानकारी हम आपको आगे देंगे। डब्बे में डाल करके हमने टेप मार दिया हुआ है। अब इस पे बबल्स वाली पन्नी लपेटेंगे, कम से कम इतना मोटा लेयर, तो उसमें टाइम लगेगा और दो लोगों का काम है तो वो पूरा लपेट करके, क्योंकि लंबा टाइम लग जाता है, लगभग आधे घंटे लग जाएंगे, तो पूरा कंप्लीट लपेट करके और टेप वोप मार करके फिर एक बार हम आपको फिर दिखाते हैं कि वो किस तरीके से पैकिंग हो पाया। कारण यह है कि बहुत ऐसे लोगों के मन में ये विचार चल रहे होंगे कि सर जी से मान लीजिए अगर हम एक पीसी बनवा लेते हैं Core i7 तो इक्यानवे हज़ार सात सौ रुपये की पीसी है और वो वहाँ से पार्सल लगाएंगे तो पता नहीं पैकिंग कैसी रहेगी कैसी नहीं रहेगी, रास्ते में मेरा सामान अगर टूट जाए, ख़राब हो जाए या किसी तरीके का कोई क्रैक आ जाए तो उसका जिम्मेदार कौन है। तो ऐसा बिल्कुल नहीं होता। और बहुत सारे मैंने पीसी बना करके ऑनलाइन भेजे हैं, आपने देखा होगा पैकिंग इतनी गजब की होती है कि अगर इसको उठा करके कोई फेंक भी दे तो इसका कोई भी नुकसान नहीं होगा। तो चलिए बबल्स वाली पन्नी लपेटते हैं और पूरा एक रोल लग जाता है दोस्तों इसमें, ठीक है ना। तो वो पूरा कंप्लीट पैकिंग करके एक बार उसकी हम आपको फिगर दिखाते हैं। दोस्तों कंप्लीट हो चुकी है हमारे नगीना जी की पीसी और पैकिंग आप देख पा रहे होंगे, बड़ी ज़बरदस्त पैकिंग करता हूँ मैं। और पैकिंग की जो लेयर है वो इतनी मोटी लेयर है, ये आप एक बार नज़दीक आकर के देख लीजिए, ठीक है। ये देख रहे हैं ना पूरा, इसको अगर उठा के फेंक दे आदमी इसको कोई फर्क नहीं पड़ना है। और ये है भैया जी का पूरा कंप्लीट एड्रेस जो कि ये पार्सल जाएगी जहाँ पे, और ये है हमारा एड्रेस, ठीक है। इसको लगाएंगे हम DTDC से। अभी हमने पता नहीं किया है कि इस पिन कोड नंबर पे इनका अवेलेबिलिटी है या नहीं, ये इनका पिन कोड नंबर है। बाद बाकी मैंने उनको फ़ोटो वगैरह भेज दिया है, दिखा दिया है और उनके पेमेंट भी हमारे पास आ गए हैं, सारा कुछ क्लियर है। बस इसका पार्सल का पैसा बाकी है। पार्सल का पैसा हम पहले कभी नहीं लेते, इसलिए नहीं लेते क्योंकि वजन किया नहीं गया है तो अंदाजे पे पैसा लेना उचित नहीं है, समझ रहे हैं ना। दूरी के हिसाब से पेमेंट लगते हैं, तो मान लीजिए हम अंदाजे पे ले लिए कि नहीं भैया हमें हज़ार रुपये भेज दो और लगना है बारह सौ, तो दो सौ अपने पास से जाएंगे। अगर मैं कहूँ नहीं भैया जी आप मुझे बारह सौ भेज दो, लगना ही एक हज़ार है, तो फिर वो दो सौ रुपये। तो इसलिए कभी भी पार्सल का पैसा जब वहाँ पे पार्सल पहुँचती है, वहाँ पे तौला जाता है, उसके बाद ही पार्सल का पैसा लिया जाता है। बाद बाकी इसके सारे पेमेंट क्लियर हैं, कहीं से कोई दिक्कत वाली बात नहीं और हर कुछ ओके है। बताना चाहूँगा दोस्तों कि इसकी वजन तकरीबन मेरे ख्याल से साढ़े तेरह चौदह किलो के आसपास है, जो कि पर्ची मैं आपको इस वीडियो के लास्ट में दिखाऊंगा। और डीटीडीसी से अगर मुझे परमिशन मिली एक वीडियो बनाने के लिए तो वहाँ का एक वीडियो क्लिप लगाऊंगा। अगर उन्होंने परमिशन नहीं दिया, भाई उनकी ऑफिस है, मना कर सकते हैं। तो पर्ची है हमारे हाथ में, कोई दिक्कत नहीं, हम पर्ची आपको लास्ट में दिखाएंगे कि इसकी कंसाइनमेंट नंबर क्या है। आप खुद भी चाहें तो इसको ट्रैक कर सकते हैं। अब बताना यह है कि आप भी अगर भारत में कहीं से भी हैं, मेरे वीडियो को देख रहे हैं, अगर आप भी एक शानदार और बढ़िया पीसी बनवा करके मंगवाना चाहते हैं तो मेरे दिए गए नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं, जो कि आपको डिस्प्ले पे दिखाई दे रही होगी, या मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। और एक शानदार पीसी, एक हाई स्पीड पीसी बनवा करके एकदम कम बजट में आप मंगवा सकते हैं। भारत के किसी भी कोने में आप मंगवाएंगे, भेज दिया जाएगा, चला जाएगा। और बहुत सारे पीसी मैंने भेजे भी हैं, वीडियो आपने देखे होंगे, ये भी पार्सल से ही जा रहा है। जाते जाते ये कहना चाहूँगा दोस्तों कि मेरा 2023 का डेटा लॉन्च हो चुका है। अगर आप डेमो देखना चाहते हो तो मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको 2023 का जो लेटेस्ट डेटा है उसका डेमो दिखा सकता हूं। और आकर के आप लेके जाना चाहते हैं तो लेटेस्ट डेटा आप लेकर के जा सकते हैं, या अगर पार्सल से मंगवाना चाहते हैं तो मैं आपको हार्ड ड्राइव में कॉपी करके आपके एड्रेस पे पार्सल पे भेज सकता हूं। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी लोगों को प्यार भरा नमस्कार। जय हिंद दोस्तों।